हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज हम आपको Chhath puja का वीडियो दिखाएंगे दोस्तों। आप सभी लोग हमारी वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करिएगा। आज हम आए हैं शनिदेव मंदिर, जो कि हमारे लखनऊ में है, पराग पे ये शनिदेव का मंदिर है और यहाँ पर बहुत ही भव्य Chhath puja होती है और हम सभी लोग आए हुए हैं। आप लोग देख सकते हैं कि कितनी बढ़िया से वेदी बनाई गई है यहाँ पर और कितने ढेर सारे लोग एक साथ इकट्ठे होकर के छठ मैया की पूजा कर रहे हैं। तो अभी हम आपको बहुत कुछ दिखाएंगे यहाँ पर किस तरह से यहाँ पे पूजा हुई है और कैसे छठ मैया का आशीर्वाद भक्तों ने लिया है। तो ये मंदिर है शनिदेव का और यहाँ पर माता जी भी हैं, सारे भगवान हैं इस मंदिर में। तो यहाँ पर बहुत बड़ा सब देखिए पानी का जो पुल होता है वो भी बना हुआ है और यहीं पर सब लोग सूर्यदेव को अर्घ भी देंगी। तो ये सभी लोग पानी के अंदर ही खड़ी हुई हैं क्योंकि सुबह के छः बजे हुए हैं और छः बजे सूर्यदेव बिल्कुल निकलने ही वाले हैं। तो सभी लोग पानी के अंदर हैं और अभी अर्घ किसी ने नहीं दी है। हम आपको सब कुछ दिखाएंगे, पूरा दिखाएंगे, लेकिन आप यहाँ का नज़ारा देखिए कितना अच्छा लग रहा है। और सुबह सुबह हम चार बजे ही यहाँ पर आ गए थे और हमारी आंटी हैं जो कि छठ मैया की पूजा आराधना उन्होंने की है, तो हम लोगों को बुलाया था क्योंकि हमारे यहाँ Chhath puja नहीं होती है और आंटी की पूजा में हम सभी लोग उपस्थित हुए हैं। आंटी का पूरा परिवार भी यहाँ पर है। अभी हम आपको आंटी से भी मिलवाएंगे जिन्होंने हमको यहाँ पर बुलाया है और यहाँ पर आकर हमें बहुत अच्छा लगा है क्योंकि ये Chhath puja हमने इतने नज़दीक से आज पहली बार देखी है। हमने देखी तो थी इससे पहले, लेकिन इतना ज़्यादा मात्रा में लोगों को मैंने पूजा करते नहीं देखा था, पहली बार ही देखा है। भाभी के साथ हम आए हैं, भाभी हैं, मम्मी हैं, बहनें हैं हमारी, तो हम सभी लोग आए हुए हैं। पाँच से छः लोग हम लोग आए हैं और आंटी लोग भी आ चुकी हैं और वो भी अपनी अपनी वेदी पे बैठ चुकी हैं, पूजा आराधना करने की तैयारियां कर रही हैं क्योंकि यहाँ पर चार बजे से ही लोग बैठ गए थे और अपना अपना जहाँ जहाँ पर वो लोग अपना वेदी बनाई है, जहाँ पर कलश स्थापित किए हैं, तो सब लोग अपने अपने अलग अलग जगह पर बैठे हुए हैं। और इधर आंटी भी बैठी हुई हैं और आंटी के साथ हम सभी लोग बैठे हुए हैं। तो आप लोग देख सकते हैं कि ये आंटी हैं हमारी जो कि पूजा कर रही हैं।
और यहाँ पर आकर हम सभी लोगों ने छठ मैया की पूजा की है और बहुत अच्छा लगा है। तो आप लोग देखिए कि ये सब लोग पानी में खड़ी हुई हैं और बहुत सुबह सुबह का मौसम है, काफ़ी ठंडा भी है मौसम, लेकिन बहुत अच्छा लग रहा है। कमर बराबर पानी में ये सारी महिलाएँ खड़ी हुई हैं, जेंट्स भी हैं, वो भी खड़े हुए हैं और बहुत सारा प्रसाद है सबके पास, पूरा सूप भरा हुआ है, डलिया भरी हुई है प्रसाद से और बहुत अच्छा लग रहा है। यहाँ पर जितनी भी महिलाएँ आई हुई हैं बहुत लंबा सा सिंदूर लगाए हुए हैं, जो कि एक अलग ही तरीके से दिखाई दे रही हैं। जो भी महिलाएँ हैं यहाँ पर सब बिल्कुल अलग-अलग दिखाई दे रही हैं और बहुत अच्छी भी लग रही हैं देखने में। तो कुछ लोगों की पूजा हो चुकी है, कुछ लोग अभी-अभी पूजा कर रहे हैं। तो हमने भी छठ मैया की पूजा की है, धूप दीप जलाई है, क्योंकि ये अवसर मिला है मुझे बड़े भाग्य से। मुझे बहुत खुशी हुई कि इस जगह पर हम लोग आए हैं और यहाँ पर छठ मैया की पूरी पूजा देखी है और देखने के साथ ही हमने छठ मैया की पूजा भी की है। हमने दीपक भी जलाया है माता जी का और धूप बत्ती भी जलाई और थोड़ा सा हम प्रसाद वगैरह भी ले गए थे, लड्डू ले गए थे, नारियल ले गए थे, जो कि मम्मी ने हमको बताया था कि ये सारी चीज़ें छठ मैया की पूजा में लानी चाहिए, चढ़ानी चाहिए। तो हम लेके लेकर के आए थे और हमने पूजा भी की है। आप लोग देख सकते हैं ये पूजा हम पहली बार कर रहे हैं और हमको बहुत अच्छा लगा। और अब तो यही सोचे हैं कि हमेशा ही छठ मैया की जब भी पूजा हुआ करेगी तो हम शनिदेव मंदिर जाएंगे और वहाँ पर जो भी महिलाएं आएंगी और हम भी देखेंगे पूजा, क्योंकि यहाँ पर मुझे लगता है कि हर साल ऐसी ही पूजा होती होगी। ये हम पहली बार इस मंदिर में आए हैं। वैसे तो हमारे घर के पास में भी पूजा होती है छठ मैया की, लेकिन इतनी बड़ी पूजा नहीं होती है, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं कि ये बिहार की पूजा है और बिहार में इसको बहुत अच्छे तरीके से किया जाता है। तो मुझे यही पता था कि ये पूजा बिहार में ही सिर्फ अच्छे से होती है, लेकिन ये आज पहली बार यहाँ पर हम आए हैं तो हमें लगा है कि बिहार में नहीं या हमारे लखनऊ में भी छठ मैया की पूजा बड़े ही धूमधाम से लोग करते हैं और पूजा की जाती है। अब से हम हर साल छठ मैया की पूजा में ज़रूर जाएंगे और जैसे भी पूजा आराधना होती है उनकी पूजा आराधना भी करेंगे। और बहन भी हमारी आई है छोटी वाली, तो छोटी वाली बहन आई है तो ये भी अपना पूजा पाठ करेंगी और उसके बाद हम सभी लोग माता जी की चिराग जलाएंगे, क्योंकि सब लोग अपने अपने इंतज़ाम से गए थे, क्योंकि हमें पता नहीं था कि वहाँ इतना अच्छा होगा। लेकिन मम्मी को पहले से ही पता था कि वहाँ पर क्या-क्या होता है, तो मम्मी सारी दिया बाती का इंतज़ाम मम्मी ने किया था। और मुझे तो सिर्फ इतना बताया गया था कि प्रसाद चढ़ाया जाता है, तो हम सिर्फ प्रसाद लेकर के गए थे और मम्मी दिया बाती सब लेकर के गई थी। तो मम्मी की दिया बाती से हम सब ने दिया बाती करी थी और पूजा आराधना भी की है माता जी के लिए। हम लड्डू ले गए थे तो लड्डू चढ़ाए थे, नारियल ले गए थे, नारियल भी माता जी को हमने चढ़ा दिया था।
और आगे भी इसी तरह से पूजा हो रही है, होगी आगे। अभी हम आपको अर्घ देने की पूरी वीडियो दिखाएंगे। आप सभी लोग वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा दोस्तों, पूरा वीडियो देखिएगा। ये जो हमारी आंटी हैं जिनकी वजह से हमें छठ मैया की पूजा का सौभाग्य प्राप्त हुआ है, इनकी पूजा करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है, तो ये हमारे भैया के दोस्त की मम्मी हैं और यही पूजा यहाँ पर की हैं। तो इन्होंने ही बुलाया था, इनका पूरा परिवार आया है, भाभी भी आई हैं हमारे साथ। तो अब भाभी की पूजा हो रही है। यहाँ पर ज़्यादातर मुझे लेडीज़ दिखाई दे रही हैं क्योंकि जेंट्स बहुत कम आए हुए हैं। कुछ जेंट्स हैं ऐसे जो कि शायद व्रत भी रखे होंगे तो वो लोग आए हैं, लेकिन महिलाओं की संख्या यहाँ पर ज़्यादा है। अधिकतर महिलाएं ही यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। कुछ पुरुष भी हैं जो कि पानी में खड़े होकर सूर्य भगवान को अर्घ दे रहे हैं। और वैसे भी लेडीज़ ज़्यादा हैं और जेंट्स कम हैं। तो छठ मैया को फल भी चढ़ाए जाते हैं। बहुत सारे लोग यहाँ पर केला, सेब, संतरा, यानी कि जो सीज़न का फल है वो सारे फल ये लोग लेकर के आए हुए हैं। बहुत बड़ी सी डलिया है इनके पास और ये सब डलिया में जितना भी सामान है उसको सर पे रखे हुए हैं या कुछ लोग हैं तो सूप में लेकर के आए हैं। सूप को भी लोग सर के ऊपर ही रखे हुए हैं और ये देख करके बहुत अच्छा लग रहा है। ये हमारी आंटी की छोटी बहू हैं जो कि पूजा कर रही हैं और पूजा के साथ साथ ये अपना वीडियो फोटो भी शूट करा रही हैं। तो ये छोटी वाली बहू हैं आंटी की जो अपना पूजा पाठ ये भी कर रही हैं। तो अब सबकी पूजा हो चुकी है और अब हम सब लोग चलेंगे तालाब की तरफ, जहाँ पर जल में खड़ी होकर के आंटी अर्घ देंगी सूर्यदेव को, क्योंकि टाइम हो चला है। माइक में बार बार अनाउंसमेंट किया जा रहा है कि सूर्योदय हो चुका है और सभी लोग आरती दीजिए। तो अब हम आ चुके हैं। आप लोग यहाँ पर भी देख सकते हैं कि कितनी ज़बरदस्त भीड़ है। बहुत ही ज़्यादा संख्या में लोग यहाँ पर आए हुए हैं। बिल्कुल निकलने का भी रास्ता नहीं है और कुछ महिलाएं तो पानी में घंटों से खड़ी हुई हैं और कुछ लोग हैं जो कि अभी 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 जा रहे हैं। मुझे लग रहा है कि ये कुंड है और कुंड में लगातार पानी भरा जा रहा है, समरसेबल भी चल रहा है और बहुत सारा पानी भरा हुआ है इसमें। और यहीं पे सब लोग खड़ी होकर के अर्घ देंगी तो निकलने का रास्ता नहीं है, लेकिन फिर भी लोग निकल रहे हैं, आ रहे हैं, क्योंकि सबको अर्घ देना है और एक एक करके लोग अर्घ देते जा रहे हैं और बाहर निकलते जा रहे हैं क्योंकि भीड़ बहुत ज़्यादा है। एक साथ सब लोग अर्घ नहीं दे पाएंगे।
तो आप लोग दूर से देख रहे होंगे कि कितना, कितनी ज़्यादा भीड़ है यहाँ पर, चारों तरफ लोग ही लोग दिखाई दे रहे हैं। और ये बहुत ही विशाल पूजा है और बहुत बड़ी पूजा भी होती भी है ये, लेकिन लखनऊ में ये पूजा मैंने पहली बार इतनी बड़ी देखी है। इससे पहले मैंने इतनी बड़ी पूजा नहीं देखी थी। पूजा मैंने देखी थी लेकिन छोटी पूजा थी। आप लोग देख देख सकते हैं कि ये लकड़ी का सूप बना हुआ है जिसमें फल रखे हुए हैं बहुत सारे, और गोल वाली टोकरी भी है यहाँ पर, सूप के आकार में भी टोकरी बनी हुई है और उसी में सब लोग अपना फ्रूट वगैरह रखे हुए हैं। जो जो चीज़ें छठ मैया को चढ़ती हैं, चढ़ाई जाती हैं, वो सारी चीज़ें ये लोग डलिया में रखे हुए हैं, कुछ लोग सूप में रखे हुए हैं। तो लेडीज़ के, पुरुषों के अकॉर्डिंग महिलाएं यहाँ पर ज़्यादा दिखाई दे रही हैं। और अब सभी लोग आरती देंगी। आरती कैसे देते हैं ये आप सभी लोग खुद देखिए और आनंद लीजिए। छठ मैया की पूजा कैसे होती है आप सभी लोग देखिए, क्योंकि छठ मैया की पूजा देखने से भी आपको बहुत अच्छा फल मिलता है। आपके जो भी कष्ट होते हैं वो दूर होते हैं। छठ मैया आपके सभी कष्टों को दूर करती हैं। जैसे जो लोग व्रत करते हैं उनकी तो सारी मनोकामनाएं पूरी होती ही हैं, और जो लोग सच्चे मन से इस पूजा को देखते हैं, छठ मैया से प्रार्थना करते हैं, अपने दुखों को बताते हैं छठ मैया से, या अपनी परेशानी के बारे में मन से सोच लेते हैं और छठ मैया से प्रार्थना करते हैं कि उनके कष्ट दूर हों, तो छठ मैया अवश्य ही उनके सारे कष्टों को दूर करती हैं। और Chhath puja करने से परिवार में जो भी संकट होता है या जो भी कष्ट होता है, जो भी बाधाएं होती हैं, वो सारी दूर होती हैं। संतान की प्राप्ति के लिए भी लोग इस व्रत को करते हैं। घर में सुख शांति बनी रहे इसके लिए भी लोग व्रत करते हैं, और पति की आयु लंबी हो इसलिए भी ये पूजा की जाती है। कुल मिलाकर ये सब प्रकार से शुभ फलदायी पूजा है। आप जिस भी कामना से छठ मैया की पूजा करते हैं आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। तो आप लोग देख सकते हैं ये हमारे भैया के फ्रेंड हैं जो कि पूजा कर रहे हैं, और ये इनकी मम्मी हैं, तो ये आंटी हैं हमारी, और ये भैया हैं, तो दोनों लोग पूजा कर रहे हैं, सूर्यदेव को अर्घ दे रहे हैं। ये भाभी हैं और अब इनकी पूजा लगभग हो चुकी है क्योंकि भैया और आंटी दोनों लोगों ने एक साथ पूजा कर ली है। और अब हम लोग जाएंगे, अब प्रसाद बटेगा, क्योंकि ये छठ मैया का प्रसाद बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी होता है। और यहाँ पर छठ मैया का जो प्रसाद है, लोग ऐसे मांग रहे थे, क्या हम बताएं आपको, इतनी भीड़ है, इतनी भीड़ है यहाँ पर प्रसाद लेने वालों की। लोग एक बार, दो बार, तीन बार, बार बार आ कर के प्रसाद लेके जा रहे हैं। यहाँ का जो इसमें पूजा में जो मेन प्रसाद होता है ठेकुआ, ये बहुत ही टेस्टी होता है खाने में और लोग ठेकुआ लेने के लिए ही बार बार आते हैं, एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, क्योंकि यहाँ पर हम वीडियो शूट कर रहे थे और लगातार हम यही चीज़ नोट कर रहे थे कि यहाँ पर लोग दो दो तीन तीन बार छठ मैया का प्रसाद लेने आ रहे थे, क्योंकि ये प्रसाद होता ही ऐसा है, इतना टेस्टी प्रसाद होता है कि लोगों का मन ही नहीं भरता है। लेकिन आंटी हमारी बहुत ढेर सारा प्रसाद लेकर के आई थी तो बिल्कुल कम नहीं पड़ा है और सबको प्रसाद बट गया है। सब लोग प्रसाद ले चुके हैं और बहुत सारे लोग जा चुके हैं यहाँ से। आप सभी लोग देख सकते हैं कि अभी कितनी भीड़ थी।
और अब सारी भीड़ ख़त्म हो चुकी है, सब लोग अपने अपने घर जा चुके हैं। वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you.